आदमी यहां पर बिहोश पड़ा है तो जब तक वो एम्बूलेंस आईगी तब तक हम क्या करेंगे तब तक हमको उसके जो हाट को है अपने पंप करना है ताकि वो उसको ब्रेन को ब्लैड और ऑक्सिजन की सप्लाय चालू रहे जिससे वो ब्रेन डेड ना हो जब वो पहुचेगा तो फिर उसको कोई निवचासे तो उसके लिए सबसे पहले हमको उसका जो मुह है मुह को हमको क्लियर करना क्योंकि कई बार क्यों लार को खून अगर एक्सिडेंट दॉआ है तो तो उसके अटा दो और कई बार जीब पीछे की तरफ चली जाती है जब जो अगर आप लेफ हेंडर हो तो रहिट है तो उसका यह हील ऑफ हैंड कहते है जीज से उसको यहां पर रखना है दूसरा हाथ इसको इंटरलोग करना है पूरा हाथ इस पर प्रेस होगा और यह कंपरेशन में दो चीजां में रखना एक तो दो इंच तक जो है वो अंदर जाना चाहिए आपके पेशेंट जो भी है प्लस जो आपकी एती है जो आपकी स्पीड होनी चाहिए 100 पर मिनिट यानि अगर आपको 30 पंप कंप्रेशन करने हैं तो आपको 20 सेकिंड से यादा नहीं लगने चाहिए अब जाना इसके बाद मौट तो मौट रेस्परेशन आता है जिसमें हमको इसके टोटी को थोड़ा से उपर करके थोड़ा से सर को पीछे दबाके उसका सर की उचा करना है ताकि जो भी हम हवा दे रहे हैं तो सीदह उसके फेपड़ों में जाए यहां से इसके नाग बन कर द है माउट टू माउट इसके पू से मूट रहा है कि दो एक और दो सांस दो बार सांस बरनी उसके बाद फिर तीज बार पंपिंगे जब तक करना आपको जब तक मदद ने है एंबूलेंस ने है थी ऑस्पिटल से कोई आनी जाता और उस पेशेंट को वो लेने है अगर आप कर दिया तो 80% केसिस में तो यह होगा कि उसको हातों हाथ होश भी आ सकते जब तक आप करो अगर उसे होश आगया तो फिर कुछ करने की जड़ूरत है वेट करो एंबूलेंस का उसे होस्पिटल जाना और अगर नहीं हुआ है तो फिर आप इसको चालू रखो और लोगों क बुलाओ उनको हातों हाथ सिखाओ कि आप ऐसे करो क्योंकि आप यह क्या दो बार करोगे आप तब जाओगे वह दम लगाना पड़ता है तो और लोगों को बुलाओ उनको बताओ कि कैसे कर रहे हो और उनकी मदद लो और करके देखों